दोस्तो आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि हमारी इंडियन रेलवेज में यूज की जाने वाली लोकोमोटिव की मैनफेक्टिरिंग कहां कहां होती है हेलो दोस्तो मेरा नाम है गौरव और आप सभी का आपके इस यूट्यूब चैनल जीस व्लॉगर पर स्वागत है तो दोस्तो लिष्ट में पहले नमर पर आता है चितरंजन लोकोमोटिव वर्क्स जोकी चितरंजन आसन सोल वेश्ट बेंगल में स्थीते और इसकी स्थापना 1950 में की गई थी दोस्तो इसका नाम देश बंदो चितरंजन दास जी के नाम पर रखा गया था दोस्तो अगर बात करें मैनफैक्टिरिंग की तो सबसे पहले 1963 से इन्होंने स्टीम इंजिन्स की मैनफैक्टिरिंग शुरू की थी और फिर दीरे दीरे इन्होंने डीजल इंजिन्स की मैनफैक्टिरिंग भी शुरू की थी दोस्तो 1973 से 1984 के बीच में इन्होंने steam engines की manufacturing को बंद कर दिया और फिर इनका ध्यान electric locomotives के तरफ गया और तब इन्होंने electric locomotives की manufacturing शुरू की जैसे कि mixed type में WAM3, WAM4 और फिर बात करेंगर goods locomotives की तो WAG5, WAG7 और WAG9 दोस्तो बात करें अगर passenger locomotives की तो इसमें WAP4, WAP5 और RDSU की मदद से WAP7 का भी manufacturing इन्होंने किया तो दोस्तो ये थी बात CLW की अब हम लोग बढ़ते हैं दूसरे नंबर पर तो दोस्तो लिश्ट में दूसरे नंबर पर आता है भारत है वी Electricals Limited जो की हमारी भारत सरकार के द्वारा ही चलाई जाती है और इसकी स्थापना 1964 में की गई थी और इसका headquarter निव डेली में है दोस्तो अगर बात करें production की तो इस plant ने WCAM2, WCAM2P, WCAM3 और WAG7 जैसे प्रमुख लोकोमोटिव का भी निर्मान किया है और इसके साथ साथ इसने electrical multiple units और track maintenance मसीनों का भी निर्मान किया है दोस्तो अब बढ़ते हैं तीसरे नंबर पर तो दोस्तो लिस्ट में तीसरे नंबर पर आता डीजल लोकोमोटिव वर्क्स वरान सी जिसके स्थापना 1961 में की गई थी और 1964 में इसने अपना पहला लोकोमोटिव मैनफेक्चर किया था दोस्तो शुरुआत में इसने सिर्फ एलको बेस्ट लोकोमोटिव स्की मैनफेक्चरिंग सुरू की थी लेकिन 1990 से इसने EMD बेस्ट लोकोमोटिव स्की में मैनफेक्चरिंग सुरू कर दी दोस्तो अगर बात करें प्रोडक्चन की तो इसने WDM 3D, WDM 3A, WDP 4, WDP 4D, WDG 4D और WDP 5 जैसे प्रमुक लोकोमोटिव का निर्मान किया है और इसके अलावा अभी हाली में इसमें एक नया लोकोमोटिव मैनफेक्चरि किया गया था जो कि एलेक्ट्रिकल और डीजल दोनों था और जिसका नाम था WAGC 3 और दोस्तों इसकी खास बात यह है कि इसके लोकोमोटिव इर्प इंडिया में ही नहीं चलते बलकि वी देसों में भी इसके लोकोमोटिव एक्सपोर्ट किया जाते हैं इसके लोकोमोटिफ को एक्सपोर्ट किया जाता है दोस्तो डील डवलु के द्वारा मैनफेक्चर की गई लोकोमोटिफ के मॉड़नाइजेशन के लिए हमारी इंडियन गवर्मेंट ने एक और लोकोमोटिफ प्लांट्स पटियाला में खोली है जिसका नाम है डीजल लोकोम लोकोमोटिफ की गई है जो कि बिहार के माधेपूरा में है जो कि वैग 12 के निर्मान के लिए और एक है मरहावरा में जो कि डवलुडीजी 4G की जीए लोकोमोटिफ के नाम से भी जाना जाता था उसके लिए बनाये गया है दोस्तों यह तो बात थी प्लांट्स की लेकिन इन सभी प्लांट्स के अलावा एक और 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 जो कि इन सभी प्लांट्स की मदद करता है और नए नए आइडियाज और इनोवेशन पर काम करता है और जो है RDSO याने की रिशर्च डिजाइन एंड स्टैंडर्ड और और दोस्तों इस तरह से आज की इस वीडियो में आपन पूल ना भूले तो मिलते हैं इसे तरह कि एक और नए वीडियो में थैंक यू फूर वाचिंग फ्रेंड स्टे कनेक्टेड